तो इस वीडियो में जो हम हीरो आईएसएल का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा ATK Mohun Bagan FC versus Hyderabad FC के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल गोवा। रात में 7:30 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों बात करें ATK Mohun Bagan और हैदराबाद एफसी, फिलहाल ये दोनों टीम्स न्यू सीजन में बहुत अच्छा कर रही है। खासतौर पे हैदराबाद एफसी आप देखेंगे टॉप टू में सेकंड पोजीशन में आठ में अपने चार मैच जीती है, तीन ड्रॉ है, सिर्फ एक मैच हारी है, बहुत अच्छे अट्ठारह गोल मारे हैं और जो इनका डिफेंस है वो बेस्ट इन लीग है, सिर्फ सात गोल इन्होंने अभी तक कंसीड किया और फिफ्टीन इनके पॉइंट है। तो बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव परफॉर्मेंस हैदराबाद एफसी ने किया है। और इनको और दूसरी टीम्स में ये बात सेपरेट करती है इनको और टीम से कि इनके इंडियन प्लेयर्स भी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव परफॉर्मेंस कर रहे हैं। मोस्ट ऑफ द टीम्स में आपने ऐसा देखा होगा कि वो फॉरनर प्लेयर्स पे टिकी है, लेकिन हैदराबाद में ऐसा नहीं है। इनके जो इंडियन प्लेयर है उनके अंदर भी बहुत क्वालिटी है और वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट वैसी परफॉर्मेंस कर रहे हैं जैसे इनके फॉरनर प्लेयर्स कर रहे हैं। और अगर हैदराबाद जीतती है तो ये टॉप ऑफ द टेबल में भी पहुंच जाएंगे। इनका मैच है ATK Mohun Bagan से नंबर फोर्थ पोजीशन में है। ऑल्दो रिसेंट कुछ मैचेस अच्छे नहीं जा रहे थे, फिर इनका मैनेजर चेंज हुआ, जुआन फेरांडो जो एफसी गोवा के मैनेजर थे इनके मैनेजर बने। उनके आने के बाद से स्क्वाड क्वालिटी में भी इंप्रूवमेंट देखने को मिली है, गेम प्ले में भी। आठ में अपने चार जीते हैं, दो ड्रॉज हैं, दो लॉसेस हैं, अच्छे अट्ठारह गोल मारे हैं, बट सोलह गोल इन्होंने कंसीड भी कर दिए। गोल इन्होंने हैदराबाद जितने ही स्कोर किए हैं, लेकिन हैदराबाद से आप देखेंगे लगभग डबल से भी ज़्यादा गोल इन्होंने कंसीड कर दिए हैं और चौदह इनके पॉइंट है। और अगर आज ATK Mohun Bagan भी जीतती है तो ये भी टॉप ऑफ द टेबल में पहुंच जाएंगे सत्रह पॉइंट्स के साथ। तो देखा जाए दोनों टीम्स के लिए मस्ट विन मैच होगा अगर उनको टॉप ऑफ द टेबल में पहुंचना है तो। और मैच भी काफ़ी ज़्यादा हाई वोल्टेज वाला होने वाला है बिकॉज दोनों की स्क्वाड क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो यहाँ पे फेवरेट्स का पता लगाना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल है, दोनों एक दूसरे को हराने में यहाँ पे केपेबल है। अगर मैं आपको रिसेंट फॉर्म दिखाऊं तो लास्ट तीन मैचेस हैदराबाद एफसी के आप देखेंगे वन वन का इनका ड्रॉ है एफसी गोवा से, देन फिर से वन वन का ड्रॉ है एससी ईस्ट बंगाल से, लेकिन पिछले मैच में तो इन्होंने सिक्स वन से उड़ीसा एफसी को थ्रैश कर दिया एक तरीके से। तो देखा जाए ये उड़ीसा के अगेंस्ट छः गोल मार सकती है, तो ये हर टीम के अगेंस्ट दो तीन गोल इजीली स्कोर कर सकती है। तो अच्छी फॉर्म है और फॉर्म ATK Mohun Bagan की भी अच्छी है। थ्री थ्री का ड्रॉ था बेंगलुरु से, उसके बाद मैनेजर चेंज हुआ, जुआन फेरेंडो आए, थ्री टू नॉर्थ ईस्ट और टू वन एफसी गोवा, दो लगातार विक्ट्रीज हैं। ऑल्दो आप देखेंगे दोनों ही टीम्स की लास्ट तीनों मैचेस में क्लीन शीट नहीं है। हैदराबाद ने बहुत ज़्यादा नहीं, एक एक गोल सब में कंसीड किया है, लेकिन ATK Mohun Bagan ने भी गोल्स कंसीड किए हैं। फिलहाल इस मैच में क्लियर कट फेवरेट कोई भी टीम नहीं होने वाली। हैदराबाद ATK Mohun Bagan को हरा सकती है, ATK Mohun Bagan हैदराबाद को हरा सकती है और यहाँ पे अच्छे चांसेस है एक वन वन टू टू या जीरो जीरो टाइप के ड्रॉ के। फिलहाल स्मॉल लीग में मैं एक बैलेंस साइड बनाऊंगा जहां पे मैं प्लेयर्स का मिक्सअप करूंगा, ATK के कुछ प्लेयर्स लूंगा, कुछ प्लेयर्स मैं हैदराबाद एफसी के लूंगा और अगर मैं ग्रैंड लीग की जो टीम्स पोस्ट करूंगा आठ टीम, उसमें भी कुछ टीम हैदराबाद फेवर की, कुछ टीम ATK Mohun Bagan favour की और कुछ वन वन टू टू और जीरो जीरो वाली ड्रॉ वाली पोस्ट करूंगा। तो फिलहाल कोई क्लियर कट फेवरेट नहीं है, तो स्मॉल लीग में हम एक बैलेंस साइड बनाने वाले हैं। अभी प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं, उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले ATK Mohun Bagan की बात कर लेते हैं। तो फेवरेट तो कोई नहीं है। अगर स्मॉल लीग में मैं इनके छह प्लेयर पिक करूंगा ATK Mohun Bagan के, तो हैदराबाद के भी मैं पांच प्लेयर पिक करूंगा। अगर मैं इनके पांच प्लेयर पिक करूंगा तो मैं हैदराबाद के छह प्लेयर पिक करूंगा, यानी कि किसी एक टीम को मैं बैक नहीं करूंगा, मैं एक बैलेंस बनाऊंगा। तो फिलहाल इनकी इलेवन देखते हैं। अमरिंदर सिंह इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे, प्रबीर दास, प्रीतम कोटाल, टीरी और सुभाषिस बोस। इसके अलावा कार्ल मैग्यू हो गए और दीपक टंगरी हो गए। ये छह के छह प्लेयर आपको Dream11 में डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड मिलेंगे। तो इतने ज़्यादा प्लेयर Dream11 में डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है। स्टिल मैं एक बैलेंस साइड बनाऊंगा तो क्वालिटी दोनों जगह, हैदराबाद के डिफेंस में भी क्वालिटी है, इनके डिफेंस में भी क्वालिटी है। तो मैं अगर दो डिफेंडर यहाँ से चूज़ कर रहा हूँ तो मैं दो डिफेंडर अपोनेंट के भी चूज़ करूंगा एक बैलेंस बनाने के लिए, बिकॉज मुझे नहीं पता किस टीम की क्लीन शीट आ जाए। ATK Mohun Bagan की भी आ सकती है, हैदराबाद एफसी की भी आ सकती है, और डिफेंस में दोनों टीम्स में अच्छे डिफेंडर भरे हुए हैं। फिलहाल इनके डिफेंस में देखा जाए तो टॉप टू चॉइस मेरी रहेंगे प्रीतम कोटाल एंड सुभाषिस बोस। अगर मेरे को टॉप टू चूज करने हुए, वैसे मैं कहीं पर रूमर्स पढ़ रहा था कि बोस थोड़े डाउटफुल है, अगर ये नहीं खेलते फिर मैं जाऊंगा टीरी के साथ। अब प्रीतम कोटाल हर मैच में अच्छा कर रहे हैं और असिस्ट पोटेंशियल भी है इनके पास, हेडिंग एबिलिटी भी है, और बोस लेफ्ट बैक पोजीशन से अच्छे असिस्ट वगैरह देते हैं। एक इन्होंने असिस्ट दिया और धीरे धीरे फॉर्म में आ रहे हैं। जुआन फेरेंडो के अंडर में अच्छा किया और डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी करते हैं, सिलेक्शन भी दोनों का हाई है। एक प्लेयर जिन पे आपने इंप्रूवमेंट दिखी होगी वह है टीरी। जब से जुआन फेरेंडो है दो मैचेस खेले, आप देखना इनके इंटरसेप्शन इतने बढ़ गए, चार या पांच हर मैच में, दोनों मैचेस में इन्होंने इंटरसेप्शन किया है, पासेस ज़्यादा हो गए, हेडर्स में अच्छे हैं। अगर बोस नहीं खेलते हैं तो मैं श्योरली यहाँ पे टीरी को पिक करूंगा अपने सेकंड प्लेयर अलोंग साइड कोटाल। अगर यहाँ पे आपको लगता है बोस अच्छा नहीं करेंगे, कोटाल अच्छा नहीं करेंगे, उनमें से किसी एक को हटा के आप देन टीरी भी पिक कर सकते हैं। मैग्यू टांगरी ठीक ठाक प्लेयर है, टांगरी ने पिछले मैच में एक असिस्ट दिया था, लेकिन आपने देखा होगा इन्होंने एक सिंपल पास दिया, लेकिन वो जो कोलासो ने गोल मारा उनके अपने इंडिविजुअल ब्रिलियंस में मारा, तो कोई ऐसा क्वालिटी वाला असिस्ट नहीं था। बाकी टांगरी मैग्यू ने कुछ ज़्यादा खास नहीं किया, इनको अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ, ग्रैंड लीग पिक होंगे। प्रबीर दास ये प्लेयर एक बहुत बड़ा एक और जीएल पिक होने वाला है, ये राइट बैक पोजीशन से बहुत अटैक करता है, कभी भी असिस्ट गोल कर सकता है, ऑल्दो ये डिफेंडिंग उतनी अच्छी नहीं करता, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो अभी के लिए प्रबीर दास मेरी एक अच्छी जीएल पिक होंगे और यहाँ पे टंगरी मैग्यू को भी मैं जीएल में ट्राई करूंगा। अगर स्मॉल लीग में मेरे को दो पिक करने हुए मैं कोटाल टीरी बोस में किसी दो के साथ जाऊंगा, अगर तीन पिक करने हुए मैं इन तीनों को पिक करने वाला हूँ। अब लिस्टन कोलासो मस्ट पिक रहेंगे, क्या रेड हॉट फॉर्म में बंदा चल रहा है, पांच गोल एक असिस्ट ऑलरेडी कर चुका है, एक इंडियन प्लेयर इतना अच्छा कर रहा है तो देख के ही खुशी होती है। तो लिस्टन कोलासो रहेंगे मस्ट पिक। और एक और बात, ये खेलेंगे अपने प्रीवियस क्लब हैदराबाद एफसी के अगेंस्ट पिछले सीजन तक ये हैदराबाद एफसी में खेलते थे। और जो इनके मैनेजर है ना, मनोला मार्केट, क्या नाम है उनका, मैनुअल रोका है कुछ है, उन्होंने ही देखा जाए तो इंडियन प्लेयर को इंप्रूव किया, उनका ही मेन रोल रहा है लिस्टन कोलासो को इंप्रूव करने में भी। तो अभी के लिए जिस तरह की फॉर्म में मस्ट पिक रहने वाले हैं यहाँ पे लिस्टन कोलासो, और दो और मस्ट पिक प्लेयर रहेंगे हुगो बुमो और रॉय कृष्णा। ये दोनों भी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है इस टीम के, और आप जानते होंगे दोनों रेड हॉट फॉर्म में पाँच गोल दो असिस्ट बुमो कर चुके हैं, चार गोल चार असिस्ट कृष्णा कर चुके हैं, साथ में इनके पास पेनाल्टीज भी है। तो ये तीनों रहेंगे मस्ट पिक, लिस्टन कोलासो हो गए, हुगो बुमो हो गए और रॉय कृष्णा हो गए। अब एक प्लेयर पे पढ़ लिया जा सकता है, वो है मनवीर सिंह, मेरे पर्सनल फेवरेट इंडियन प्लेयर है। बट अभी प्रॉब्लम क्या हो रही है ना, हाँ हाँ मैं अगर थोड़ा शेल्फिश होता हूँ तो मैं अपनी टीम में पढ़ लूँगा, बट यहाँ पे दिक्कत क्या है, मनवीर के साथ फिनिशिंग की प्रॉब्लम आ रही है। ड्रिबलिंग अच्छी करते हैं, पेस अच्छी है, काउंटर अटैक में अच्छे हैं, बट जब लास्ट फाइनल थर्ड में फिनिशिंग की बारी आती है वहाँ पे लैक करते हैं। इवन मुझे एक गोल याद आ रहा है, मैच याद आ रहा है, सॉरी नॉर्थ ईस्ट वाला था, एफसी गोवा वाला था, इनमें से कोई एक मैच था, उसमें हैट्रिक मार सकते थे, इतने चांसेस मिले, बट इन्होंने बहुत ज़्यादा मिस किया था। आई थिंक वो नॉर्थ ईस्ट वाला मैच था। तो क्वालिटी बहुत है, पॉइंट लेना है, पिक करना, आई थिंक कभी भी गोल आ सकता है, बट अभी के लिए मैं पिक नहीं कर रहा हूँ, मेरा काम है आपको सेफ टीम देना, तो अभी के लिए मैं मनवीर पिक नहीं कर रहा हूँ, बट ग्रैंड लीग की एक बहुत बड़ी पिक होने वाले हैं मनवीर सिंह। तो ये ATK Mohun Bagan की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। मस्ट पिक प्लेयर ये तीन मस्ट पिक है, कोलासो हो गए, बूमो हो गए, कृष्णा हो गए, कोटाल, टीरी बोस में कोई दो आप पिक कर सकते हैं। बाकी अमरिंदर को आप गोलकीपर चूज कर सकते हैं, आप अपोनेंट का गोलकीपर ले जा सकते हैं, पॉइंट लेना है आप मनवीर पे पॉइंट ले सकते हैं। फिलहाल ये इनके इस सीजन के स्टेट है हीरो आईएसएल के। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिलाना चाहूँगा, इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं हैदराबाद एफसी की। लक्ष्मीकांत कटीमनी इनके गोलकीपर होंगे। अब मैंने बता दिया गोलकीपिंग सिलेक्शन प्रॉपर फिफ्टी फिफ्टी रहेगा, बिकॉज दोनों टीम्स अटैक करती है तो कोई भी गोलकीपर आपको अच्छे सेव करके दे सकता है। चार इनके डिफेंडर हैं, निम डॉर्जी, सना सिंह, हुआनान और आकाश मिश्रा। अब मैंने आपको बताया दो डिफेंडर मैं वहाँ से पिक कर रहा हूँ तो दो मैं यहाँ से भी पिक करूँगा बैलेंस बनाने के लिए। फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे आकाश मिश्रा। अगर आशीष राय स्टार्ट करते हैं नीम दौर्जी के प्लेस में, अगर वो फिट होते हैं तो वो मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे। अगर वो स्टार्ट नहीं करते, यही बैक फोर खेलते हैं, देन मेरी चॉइस रहेंगे आकाश मिश्रा, जो ऑफेंसिव वाइज डिफेंसिव वाइज अभी तक दोनों अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और असिस्ट पोटेंशियल भी है। बाकी सेकंड में जाऊंगा सना सिंह के साथ। सना सिंह हेडर्स में कभी भी गोल लगा सकते हैं और ठीक ठाक डिफेंसिव वर्क कर रहे हैं। आप हुआनान को भी पिक कर सकते हैं, हुआनान भी हेडर्स में अच्छे हैं, बट हुआनान ने उतने ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट नहीं दिया। डॉर्जी ने पहला मैच ही खेला था तो कुछ ज़्यादा खास नहीं किया, एक दो मैचेस में देखते हैं। फिलहाल मैं सना सिंह और आकाश मिश्रा के साथ जाऊंगा। अगर आशीष राय खेलते हैं देन मैं आकाश मिश्रा एंड आशीष राय के साथ जाऊंगा अपने दो डिफेंडर्स। आप सना सिंह को हटा के हुआनान पिक कर सकते हैं, हल्का पॉइंट लेना है, नीम डॉर्जी पर पॉइंट लिया जा सकता है। हितेश शर्मा आप इग्नोर कर सकते हैं, एक जीएल पिक होंगे, कुछ ज़्यादा खास नहीं किया।
जाओ विक्टर इस टीम के पेनल्टी टेकर है, विदाउट गोल असिस्ट अच्छे खासे पॉइंट देते हैं, बीस पच्चीस से पॉइंट देते हैं without goal assist defensive ability से, और ऑन टारगेट भी लेते हैं। और अभी तक दो पेनल्टी हुई है हैदराबाद एफसी की, वो जाओ विक्टर ने लिया है, तो जाओ विक्टर वैसे ही मस्ट पिक हो जाते हैं। एक और मस्ट पिक प्लेयर रहेंगे ईडू गर्सिया, ये फॉर्मर ATK Mohun Bagan player है। जैसे वहाँ लिस्टन कोलासो हैदराबाद के अगेंस्ट खेलेंगे, ये अपने previous club former club ATK Mohun Bagan के अगेंस्ट खेलेंगे। और पिछले मैच में हमने देखा क्या बेहतरीन परफॉर्मेंस किया था, एक गोल एक असिस्ट था, कॉर्नर ले रहे थे, फ्री किक ले रहे थे, अच्छी फॉर्म में दिखे हैं, तो ये भी अलॉन्ग साइड जाओ विक्टर रहेंगे मस्ट पिक। ऑगबेचे तो है इस टीम के टेलिस्मैन, आठ मैचेस में आठ गोल ऑलरेडी स्कोर कर चुके हैं, तो ऑगबेचे भी मस्ट पिक रहने वाले हैं। इवन एक ड्रॉ वाली टीम में या हैदराबाद फेवर वाली टीम में आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। तो जाओ विक्टर हो गए, ईडू गर्सिया हो गए, ऑगबेचे हो गए, ये तीन प्लेयर रहेंगे मस्ट पिक। अब अनिकेत जाधव, निखिल पुजारी दोनों अच्छा कर रहे हैं और इंडियन प्लेयर जैसा मैंने कहा जो हैदराबाद के मैनेजर है उनके अंडर में वैसे ही अच्छा करते हैं। बट अब बहुत सारे ऑप्शन है हमारे पास, अभी के लिए पिक नहीं कर रहा हूँ, बट इन दोनों में किसी एक पे पढ़ लेना है। अनिकेत जाधव पे ले सकते हैं, जिनके अभी तक तीन असिस्ट हैं, फुटवर्क अच्छा है, ड्रिबलिंग स्किल्स अच्छी है और अच्छे दिखे हैं, एक गोल भी मारा है। बाकी निखिल पुजारी को जीएल में ट्राई करना, बट स्मॉल लीग में आप अनिकेत जाधव को ट्राई कर सकते हैं, बट सेफ नहीं रहेंगे, हल्के से रिस्की पिक रहेंगे, लेकिन आप पढ़ ले सकते हैं जिस तरह की ये फॉर्म में चल रहे हैं। तो ये हैदराबाद एफसी की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। तीन मस्ट पिक प्लेयर यहाँ से ये तीनों है, विक्टर हो गए, गर्सिया हो गए, अगबेचे हो गए। बाकी फोर्थ मेरे आकाश मिश्रा रहेंगे, फिफ्थ में सना सिंह के साथ जाऊंगा। आप इनके गोलकीपर लक्ष्मीकांत कटीवनी को भी पिक कर सकते हैं, पॉइंट लेना आप अनिकेत जाधव पे पॉइंट ले सकते हैं। फिलहाल ये इनके इस सीजन के स्टेट हैं हीरो आईएसएल के। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, प्रिडिक्ट कर पाना बहुत मुश्किल है, इसलिए मैं एक सेफ वन वन ड्रॉ या इधर side two one two one Hyderabad या टू वन ATK Mohun Bagan के साथ जा रहा हूँ। वैसे मेरी जो डेमो रफ टीम है वो एक वन वन ड्रॉ वाली है, तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने ATK Mohun Bagan के अमरिंदर सिंह लिए, यहाँ पे आपका कॉल रहेगा, आप उनको चेंज करके लक्ष्मीकांत कटीमनी ले सकते हैं हैदराबाद के। दो डिफेंडर यहाँ से कोटाल लिए, बोस लिए, यहाँ सना सिंह है और आकाश मिश्रा है। यहाँ पे ईडू गर्सिया, बूमो और जाओ विक्टर मैंने पिक किया है, लिस्टन कोलासो है, ऑगबेचे है और रॉय कृष्णा है। फिलहाल स्मॉल लीग में आप देखना मोस्टली बंदों की टीम सेफ ही होगी, ऐसी रहेगी जिसमें मेन मेन जो डिफॉल्ट प्लेयर हैं, जिनको जो मस्ट पिक प्लेयर है, इनको सब हर कोई पिक करके लाएगा। लेकिन जीएल में हम इस मैच में अच्छा कर सकते हैं। अब मेन चीज़ क्या होगी ना, आपका captain vice captaincy selection. Hyderabad से तो एक ही ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टनसी का, ऑगबेचे, और बट यहाँ पे जो अपोनेंट है ना उनसे तीनों ऑप्शन है, बूमो हो गए, कोलासो हो गए, रॉय कृष्णा हो गए, तीनों ने चार चार पाँच पाँच गोल मारे हैं। तो ये तीन चार ऑप्शन है अभी कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए स्मॉल लीग में। बट आई थिंक अभी मैं ऑगबेचे बूमो या ऑगबेचे कृष्णा यही कॉम्बिनेशन को कैप्टन वाइस कैप्टनसी दूंगा स्मॉल लीग में। तो फिलहाल जो भी मेरी डेमो रेफ टीम है, जो भी मेरा अपडेटेड फाइनल एसएल टीम होगी विद कैप्टन वाइस कैप्टन, और जो मेरी आठ ग्रैंड लीग टीम होगी वो मैं Telegram Channel में लाइनअप आने के बाद पोस्ट करूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।